आज हम खेलेंगे एक नया पजल गेग और उसके लिए मेरे पास यहां पे पहुत सारे लेटर्स और नमबर्स हैं अब हम A के साथ स्टार्ट करने वाले हैं तो पहले क्या आएगा? A ओके तो A आएगा एंड देन अगला नमबर होगा किसका? B अगला है B, करेक्ट और फिर क्या आता है? C C होगा अगला और उसके बाद आना चाहिए किसे? B को हाँ D है और उसके बाद अब कौन आएगा? E E है करेक्ट और उसके बाद अब कौन आना चाहिए? F I think F आना चाहिए बट मुझे मिल नहीं रहा F ये रहा, ओके F आ चुका है और उसके बाद अब आना चाहिए किसे? G हो G आ चुका है और अब उसके बाद क्या आता है? H ओके तो हमारी विवर्स भी देख रहे हैं और वो लोग भी बताएंगे कि इसके बाद क्या आएगा? चुकी I उल्टा लग रहा है यहां पे I के बाद क्या आएगा? J J, correct और उसके बाद K हाँ, तो उसके बाद आना चाहिए K को लेकिन K मिल नहीं रहा और यह रहा K और अब क्या आएगा? L और L हम यहां पे फिट करेंगे इसे यहां पे और L आ चुका है और अब उसे आना चाहिए किसे? M को M के बाद क्या आता है? M M तो यहां पे लग गया है लेकिन N को भी हम यहां लगा देते हैं और उसके बाद किसे आना चाहिए? O O, correct तो उसके बाद आता है O अरे यह P कहां भाग रहा है? P यहां लगो और उसके बाद Q Correct और उसके बाद क्या आएगा? R O, okay R के बाद S और S यह उल्टा लग रहा है उसे सीधा करो अब हुआ यह Correct और इसके बाद होना चाहिए T को T के बाद क्या आता है? U U को हम यहां लगा देते हैं और U के बाद क्या आएगा? V V को हम यहां लगाते हैं और उसके बाद आना चाहिए W को W हम यहां फिट करते हैं और उसके बाद आएगा X Correct, X और उसके बाद आना चाहिए Y Y और Y के बाद क्या आता है? Z हमने इसे कमप्लीट कर लिया अब सब लोग क्लैप क्लैप करो और हम अब खेलेंगे नमबर्स के साथ Let's start with One और One के बाद क्या आना चाहिए? Two Correct, Two और उसके बाद Three यहाँ fit होगा उसके बाद Four Four को हम यहाँ fit कर देते हैं और उसके बाद क्या आता है? Five Five गिर रहा है फिर से लगाओ Five और उसके बाद Six Six को हम यहाँ fit करते हैं और उसके बाद Seven Seven को हम यहाँ लगा देंगे उसके बाद Eight Eight और Eight के बाद क्या आता है? Nine 9 को हम यहां लगाएंगे और लास्ट है 0